हैं अगली खबर की ओर। पॉक्सो एक्ट पॉक्सो कोर्ट एक के विशिष्ट न्यायाधीश प्रेम प्रकाश गुप्ता ने गुरुवार को सुनाए फैसले में करीब साढ़े तीन साल पहले सारोल क्षेत्र के एक गाँव से किशोरी को भगाकर ले जाने के बाद उसे कब्जे में रखकर ज्यादती करने के मामले में अभियुक्ति को दोषी करार देकर 10 साल की सजा और बीस हजार रुपए अर्थदंड सहित दंडित किया था। और विशिष्ट लोक अभियोजक राम होतर गुज्जर ने बताया कि 23 मई साल 2016 को पिता ने दर्ज कराई रिपोर्ट में बताया कि वह और खेत पर गए थे। नाबालिग बेटी घर पर थी, जिसे दिन में एक बजे करीब योगेश गुज्जर उर्फ भाया उर्फ दिलराज बहला फुसला कर अपने साथ भगा कर ले गया, जिसे अलग अलग स्थानों पर रखकर जाति की गई। और चार महीने बाद तेईस सितंबर साल 2016 में बारा बापचा थाना क्षेत्र के बिशनखेड़ा गाँव से किशोरी को बरामद कर ले गए। इसके दो दिन बाद आरोपी योगेश को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसे तीन दिन रिमांड पर रखने के बाद न्यायिक अभिरक्षा में जेल भेज दिया गया। न्यायाधीश ने दस्तावेज गवाहों के बयान और बहस सुनने के बाद आरोपी योगेश गुज्जर को दोषी मानकर सजा सुनाई।